Hello everyone, welcome to Challenger classes. My name is Shyam Maurya. अभी हम क्लास टेंथ के एमसीक्यू टाइप मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आपके 80 में से 20 मार्क्स आते हैं। अगर आपने यहाँ पर एक क्वेश्चन गलत करे तो आपके एक मार्क्स पूरे चले जाएंगे। और अदर क्वेश्चन जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं, अगर उसमें गलती भी होती है तब भी स्टेप के मार्किंग मिलते हैं, तो आपको 20 मार्क्स आपका पूरे परसेंटेज को खराब कर सकता है। तो आपको बहुत सीरियसली और बहुत ही केयरफुली 20 मार्क्स को अटेंड करना है। इसलिए आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन का जो सीरीज चल रहा है यहाँ पर आपका, अगर उसको देख लेते हैं तो 20 में से 20 मार्क्स आपके पूरे आ सकते हैं। तो चलिए आज हमने जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं वो ट्रिग्नोमेट्री है। ट्रिग्नोमेट्री एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और आपको ये चैप्टर जो पहली बार मिलता है और ये नया चैप्टर जो होता है, कोई बात नहीं, इस बहुत आसान और बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में हम समझने वाले हैं और सारे क्वेश्चन बिल्कुल समझ में आने वाले हैं। तो चलिए ट्रिग्नोमेट्री पढ़ने से पहले, ट्रिग्नोमेट्री पढ़ने से पहले हमें क्या-क्या चीजें जरूरत है जानना, तो हम थोड़े से दो चार मिनट में हम उसको क्या कर लेते हैं, पहले एक बार हमने रिवाइज कर लेते हैं। अगर कोई ट्रायंगल, कोई ट्रायंगल जो हमने मान लिया कि ए बी सी ट्रायंगल है जिसमें ये 90 डिग्री बना रहा है। अब 90 डिग्री के सामने वाला जो हाइट होता है वो हाइपोटेनियस बोला जाता है। और जो अब देखो यहां से आपका ये एंगल अलग-अलग बदल जाता है। अगर आप सी से किसी चीज का ऑब्जर्वेशन करते हो तो उसके सामने वाला, सी के सामने वाला परपेंडिकुलर बन जाएगा और उसके साथ लगा हुआ जो हो जाएगा बेस हो जाएगा। ये, ये हमारा ट्रायंगल में परपेंडिकुलर बेस। अगर आप ए से, ए से ऑब्जर्वेशन कर रहे हो तो ए के सामने वाला क्या होगा, परपेंडिकुलर, और उससे लगा हुआ क्या होगा, बेस हो जाएगा। तो ये ध्यान में रखना आपको। तो चलिए यहां पर आपको कुछ रेशियोज पढ़-, पढ़ना है हमें, साइन थीटा और कॉस थीटा, फिर क्या हो जाएगा टैन थीटा, फिर क्या हो जाएगा कॉट थीटा, फिर सेक थीटा और फिर आपका जो लास्ट बचा कॉसेक थीटा आ जाएगा। इन चीजों का आपका रेशियो में क्या होता है ट्रायंगल में। अगर साइन थीटा का रेशियो निकालना है तो P upon H, perpendicular को हाइपोटेनियस से डिवाइड करते हो तो साइन थीटा दे देगा। अगर बेस को आप हाइपोटेनियस से डिवाइड करते हो तो क्या मिल जाएगा, कॉस थीटा मिल जाएगा। ये थीटा को हमने ये मान के चल रहे हैं, ठीक है, थीटा यहां पर मतलब सी से हम ऑब्जर्व कर रहे हैं इसको। और टेन थीटा परपेंडिकुलर अपॉन में क्या होता है, बेस होता है, और बेस अपॉन में परपेंडिकुलर हो जाए, इसी का उल्टा करते हैं। अब देखो इन तीनों का ही उल्टा है, इधर चलने वाला, मतलब रेसिप्रोकल कर दो आप। अगर रेसिप्रोकल करते हो तो क्या मिल जाएगा आपका, टेन का रेसिप्रोकल कॉट मिलता है और कॉसेक का रेसिप्रोकल करते हो मतलब एच अपॉन में बी कर देते हो तो क्या मिल जाएगा, वो सेक मिल जाएगा। और साइन का रेसिप्रोकल कर देते हो तो एच अपॉन में पी, तो ये मिल जाएगा कॉसेक मिल जाएगा। ये तो हमारे रेशियो थे। तो आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर हमने वन अपॉन में साइन, साइन थीटा करते हैं तो किसके बराबर आ जाएगा, वो कॉसेक थीटा के बराबर आ जाएगा। वन अपॉन में कॉस थीटा करते हैं तो किसके बराबर आ जाएगा, सेक थीटा के बराबर आ जाएगा। और यही उल्टा भी ले लेते हैं, वन अपॉन में अगर आप कॉसेक करते हो, कॉसेक थीटा करते हो तो बराबर आ जाएगा साइन थीटा के। अगर वन अपॉन में आप सेक थीटा करते हो तो किसके बराबर आ जाएगा, वो कॉस थीटा के बराबर आ जाएगा। और वन अपॉन में टेन थीटा करते हो तो किसके बराबर आ जाएगा, कॉट थीटा के बराबर आ जाएगा। और वन अपॉन में अगर कहीं आपने कॉट थीटा कर दिया तो किसके बराबर आ जाएगा, वो टेन थीटा के बराबर आ जाएगा। और एक चीज और ध्यान रखो कि जो टेन थीटा है वो होता है वो साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा के। और यहां पर अगर कॉट थीटा देखा जाए तो होता है वो कॉस थीटा अपॉन में साइन थीटा के। तो ये कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज थे, अभी इतना हो गया। अब इसके बाद एंगल देख लेते हैं। चलो इसको फटाफट नोट कर लीजिए आप पहले। अब एंगल देखें तो हमारा एंगल में हमने बना लेते हैं जो साइन थीटा है, sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta और क्या है कॉसेक थीटा। आपको एक एंगल याद कर लो, ठीक है। देखो zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree और नाइंटी डिग्री, ये आपके एंगल की जो बात करी जाएगी यहां पर। अगर साइन की जगह थीटा की जगह, थीटा मतलब एंगल, यहां जीरो पुट कर दे तो इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगा, और यहां आ जाएगा वन बाई टू, यहां वन बाई रूट टू, और यहां पर क्या आ जाएगा रूट थ्री बाई टू आ जाएगा, और यहां आ जाएगा वन। इसी का रेसिप्रोकल कर दोगे वन और ये आ जाएगा रूट थ्री बाई टू। इसका उल्टा कर देते हैं हमने, वन को यहां लिख देते हैं, रूट थ्री बाई टू को यहां लिख देते हैं, और वन बाई रूट टू को यहां लिख देते हैं, और ये आ जाएगा वन बाई टू और ज़ीरो। अब इन दोनों को अगर डिवाइड करते हो तो आपको मिल जाएगा टेन, तो डिवाइड करो ज़ीरो अपॉन में वन ज़ीरो आ जाएगा, टू टू से कैंसिल होगा, वन अपॉन में रूट थ्री हो गया, और इसको पूरा कैंसिल हो जाएगा वन आ जाएगा, ये टू टू कैंसिल हो जाएगा तो रूट थ्री हो जाएगा। अगर कहीं वन को ज़ीरो से डिनोमिनेटर अगर ज़ीरो हो गया तो अनडिफाइंड नंबर बनता है, जिसको हमने इनफाइनाइट बोल देंगे। अब इसी का उल्टा कर देंगे तो इनफाइनाइट यहाँ आ जाएगा और रूट थ्री यहाँ आ जाएगा और यहाँ वन हो जाएगा, यहाँ वन अपॉन में रूट थ्री हो जाएगा, ये कॉट के लिए हो जाएगा। अब कॉस का रेसिप्रोकल करोगे तो सेक मिल जाएगा, वन अपॉन में वन करोगे, इसका उल्टा कर दो टू अपॉन में रूट थ्री, और यहाँ क्या कर दोगे रूट टू अपॉन में क्या हो जाएगा वन, और यहाँ आ जाएगा टू अपॉन में वन, और यहाँ पर क्या हो जाएगा अनडिफाइंड वैल्यू आ जाएगा जैसे ज़ीरो का करोगे। फिर इसका आप क्या करो, यहाँ पर इंफिनिटी, यहाँ टू अपॉन में वन, यहाँ रूट टू, और यहाँ आ जाएगा टू अपॉन में रूट थ्री, और ये आ जाएगा क्या वन आ जाएगा। तो ये आपके एंगल है जिसको आप अगर पूरा पूरा आता है तो आपको बहुत आसानी होगी और क्वेश्चन सॉल्व करने में भी हेल्प मिलेगा आपका, ठीक है, और स्पीड भी बढ़ जाएगा। चलिए और भी कुछ चीजें हमें जान लेते हैं। अब इसके बाद आपका आइडेंटिटी है। आइडेंटिटी मतलब वैसे तो तीन आइडेंटिटी होती है, आपका जो आपकी सिलेबस में है वो केवल एक आइडेंटिटी है, तो हम मैक्सिमम क्वेश्चन जो आपका इसी आइडेंटिटी से सॉल्व हो जाता है, इसलिए हमें दोनों आइडेंटिटी का कोई जरूरत नहीं पड़ता। एक आध दो क्वेश्चन नहीं सॉल्व होती या उसमें मस्ट बोल दिया कि इस क्वेश्चन को इस आइडेंटिटी से सॉल्व करो तब दिक्कत आएगा, नहीं तो इससे सॉल्व है। ये तो आपको बहुत अच्छे से याद करके रखना है। अब आगे याद हो गया तो हम इसमें एक चीज और, अगर मैं पूछूं साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालो तो आप कॉस स्क्वायर को उधर भेज दोगे तो वन माइनस क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। अगर मैं बोलूं कि कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालो तो क्या आ जाएगा one minus sine square theta. तो ये जो बन गए आपका क्या हो जाएँगे दो और फॉर्मूले। साइन स्क्वायर की जगह कभी कभी जरूरत पड़ेगा हमें इसका तो इसका यूज कर लेंगे, कभी कभी कॉस स्क्वायर की जगह पड़ेगा इसका तो हम इसको यूज कर लेंगे। तो चलिए अब हम अपने क्वेश्चन पे चलते हैं और बहुत टाइम इसमें कर लिए और इसका हम क्वेश्चन में यूज कराते हैं। तो सबसे पहले in triangle ABC right angle triangle, जब भी ट्रिग्नोमेट्री में लगेगा आपका टेंथ इलेवन दोनों ट्रिग्नोमेट्री आपका क्या है राइट एंगल ट्रायंगल पे ही बेस्ड है। इसके अलावा भी ट्रिग्नोमेट्री होता है लेकिन हमारा जो सिलेबस में वो राइट एंगल ट्रायंगल पे है। तो जो चीजें दिया हुआ पहले हम उसके हिसाब से बना लेते हैं। हमें जो दिया गया है कि एक ट्रायंगल है ए बी सी जो बी पे 90 डिग्री है और ए बी की वैल्यू किसके बराबर है वो 24 के बराबर है और बी सी की वैल्यू क्या है 7 है। तो हमें पूछा क्या गया है कि टेन सी की वैल्यू बताइए। टेन सी, देखो टेन सी मतलब यहाँ से ऑब्जर्व करा जा रहा है तो इसके सामने वाला परपेंडिकुलर है और इससे लगा हुआ क्या हो जाएगा बेस। तो अगर बोला जाए तो जो टेन सी आने वाला है वो ए बी परपेंडिकुलर अपॉन में क्या होगा बेस हो जाएगा।
यही तो है, ये परपेंडिकुलर ये बेस है, तो इसका परपेंडिकुलर की वैल्यू कितना है 24 और इसका बेस की वैल्यू 7 है। देखो ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया आपने, यही चीजें आपको ध्यान रखना है। तो 22, 24 अपॉन में 7 इसका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हमने। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? सेकंड क्वेश्चन दिया हुआ कि tan थीटा, tan थीटा इन्होंने बोल दिया, ना कि कोई यहां दिया हुआ है tan theta equal to twelve upon में फाइव दिया हुआ। ठीक है, हमें जो फाइंड करना है, हमें जो फाइंड करना है वो हमें करना है one plus sine theta upon में वन माइनस साइन थीटा, इसकी वैल्यू फाइंड करके लाना है। तो इसको पहले सॉल्व करने का तरीका होता है, जब भी आपको अलग मतलब जो रेशियो दिया हुआ है, मतलब हमें टेन का रेशियो दिया हुआ है, हमें साइन में कन्वर्ट करना है, तो इससे पहले आपको क्या करना है कि मतलब हाई जो हमारे ट्रायंगल की तीनों साइड की वैल्यू निकालना जरूरी है। तो ट्रायंगल के तीनों साइड की वैल्यू निकालना है तो हम इसको मान लेते हैं थीटा, थीटा के सामने वाला क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, और उससे लगा हुआ जो बेस होगा, और टेन थीटा होता क्या है, वो परपेंडिकुलर अपॉन में बेस होता है। तो अब हमें ये फाइंड करना है। इसको फाइंड करने के लिए पता है कि राइट एंगल ट्रायंगल पे ट्रिग्नोमेट्री वर्क करता है, तो इसलिए हमने इसमें कौन सा थ्योरम लग जाएगा, पाइथागोरस थ्योरम लग जाएगा। तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर आ जाएगा। तो इसमें क्या क्या गिवन है, इसमें आपका परपेंडिकुलर है वो 12 का स्क्वायर प्लस ये 5 का स्क्वायर और ये h की वैल्यू निकालना है। अब h स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, 144, 12 का स्क्वायर होता है, ये हो जाएगा आपका 25। अब इन दोनों को अगर हमने सॉल्व कर लें तो जो h का स्क्वायर आ जाएगा वो आ जाएगा 169। अब h की वैल्यू निकालना है तो इधर रूट में भेजिए 169 और इसका फैक्टराइज करेंगे तो आपका आएगा क्या, 13 मल्टीप्लाई 13। अब रूट के अंदर सेम ही नंबर दो बार आ गया तो ये रूट से बाहर निकल जाएगा। अगर ये रूट से बाहर निकल जाएगा तो h की वैल्यू क्या आ जाएगा, 13। अब आपको मिल गया ये 13। अब आपकी कोई वैल्यू निकालना है, हमें साइन की वैल्यू चाहिए, तो साइन की वैल्यू चाहिए, साइन थीटा चाहिए, वो होता क्या है, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर हाइपोटेनियस, ये 12 अपॉन में क्या आ जाएगा, ये 12 अपॉन में 13 हो जाएगा। तो हमें यहां पर वैल्यू पुट कर देना है, हमें 1 प्लस साइन थीटा अपॉन में क्या निकालना है, 1 माइनस साइन थीटा निकालना है। तो 1 प्लस साइन थीटा की वैल्यू क्या है, 12 अपॉन में 13, और वन माइनस ट्वेल्व अपॉन में क्या है थर्टीन। इनका हमने क्या करते हैं, अब एलसीएम लेना है। एलसीएम लेने के लिए इनका डिनोमिनेटर वन बना दिया, तो वन और थर्टीन का, वन और थर्टीन का एलसीएम क्या होगा, थर्टीन होगा, और वन और थर्टीन का नीचे वाले का भी क्या होगा, थर्टीन होगा। इसका मतलब हमें जो, हमें जो क्या करना है, यहां पर थर्टीन बनाना है तो थर्टीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं और नीचे भी थर्टीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, और यहां आ जाएगा आपका ट्वेल्व अपॉन में थर्टीन और आ जाएगा यहाँ पर थर्टीन से मल्टीप्लाई यहाँ पर भी करते हैं और थर्टीन से मल्टीप्लाई यहाँ पर भी करते हैं, ये ट्वेल्व अपॉन में क्या हो जाएगा, थर्टीन हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा थर्टीन प्लस ट्वेल्व अपॉन में कितना हो गया थर्टीन, और नीचे कितना हो जाएगा थर्टीन माइनस ट्वेल्व अपॉन में थर्टीन हो गया, ये थर्टीन थर्टीन से कैंसिल हो गया। अब जो बचा ऊपर हो गया ट्वेंटी फाइव अपॉन में वन और नीचे कितना हो जाएगा थर्टीन में से ट्वेल्व माइनस करो वन और नीचे भी वन है, तो ये तो पूरा वन हो गया, तो बचा क्या रह गया, ये ट्वेंटी फाइव बचा रह गया। तो देखो ऑप्शन में है, हाँ कौन सा ऑप्शन सही हो गया, ये आपका सी वाला ऑप्शन सही हो गया। तो फटाफट नोट करिए, मजा आ रहे होंगे सॉल्व करने में, बहुत बढ़िया। जब आप मैथ को फील करने लगोगे तब और इंटरेस्ट बढ़ जाएगा आपका, तो फील करके पढ़ो, ना कि इसे बोर करके पढ़ो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमने नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, हम्म, थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन जो दिया गया है sine thirty cos sixty minus sine sixty cos thirty. देखो sine thirty plus cos sixty minus क्या हो जाएगा, sine sixty plus cos thirty. Sine thirty की वैल्यू अभी आपको पढ़ाया गया था, साइन थर्टी की वैल्यू होता है वन बाई टू प्लस इसकी वैल्यू भी कितना होता है वन बाई टू कॉस की वैल्यू, ये माइनस क्या हो जाएगा साइन सिक्सटी की वैल्यू होता है three root three by two और कॉस थर्टी की वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू होता है। अब इसको सॉल्व करना है तो सॉल्व करने के लिए डिनोमिनेटर तो सेम है, तो इसको टू लिख लेंगे, वन प्लस वन करेंगे तो ये भी टू आ जाएगा, माइनस यहां पर रूट को जब सॉल्व कर रहा है तो इसका कोएफिशिएंट ऐड होता है, तो वन वन ऐड करोगे तो यहां आ जाएगा टू रूट थ्री अपॉन में क्या आ जाएगा टू आ जाएगा, ये टू से टू कैंसिल, ये टू से टू कैंसिल, तो यहाँ आ गया वन और यहाँ बचा रूट थ्री, तो ये हो जाएगा आपका, ये आंसर बन जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, इसको भी नोट करिए आप।
हम्म if the cos x, फिर दो क्वेश्चन आया सेम इसी तरह, तो cos x, cos x equal to क्या है, टू अपॉन में थ्री। तो आप सीधे बनाइए यहां पर हमने कि एक जो है ये x वाला एंगल है और x के सामने वाला ये परपेंडिकुलर है, ये इसके साथ वाला बेस है, ये हाइपोटेनियस है। तो देखो इसमें क्या होता है, कॉस जो होता है वो बेस अपॉन में हाइपोटेनियस होता है। तो बेस की वैल्यू कितना दिया हुआ टू, एच की वैल्यू कितना दिया हुआ थ्री, हमें क्या फाइंड करना पी। तो फिर यहां पर कौन सा थ्योरम लग जाएगा, पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, H square equal to P square plus B square होता है। तो एच की वैल्यू कितना है, एच की वैल्यू थ्री का स्क्वायर प्लस पी की वैल्यू आपको प्लस नहीं इक्वल है यहां पर, हम्म, पी की वैल्यू निकालना है तो पी स्क्वायर कर देते हैं और बी की वैल्यू आपका टू का स्क्वायर दिया हुआ, तो ये हो जाएगा नाइन और इधर करेंगे तो हमने फोर हो जाएगा और इधर बचा पी स्क्वायर, इधर प्लस में था इधर माइनस कर दिए। अब अगर हमने पी स्क्वायर इक्वल टू कितना आ गया फाइव, तो पी की वैल्यू कितना हो गया रूट फाइव, इधर स्क्वायर में इधर भेजोगे तो आपका रूट में आ जाएगा। अब हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, वैल्यू जो निकालनी है टेन एक्स की, टेन एक्स की वैल्यू निकालना है। टेन एक्स क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस होता है। इसका परपेंडिकुलर आपको आ गया रूट फाइव, क्या आया रूट फाइव आया, और बेस इसका क्या है वो टू है। तो देखो कहीं पर ऑप्शन में आपका रूट फाइव अपॉन में टू दिख रहा है, रूट फाइव अपॉन में टू, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा है, हम्म, if cos x equal to a upon में बी, ये भी क्वेश्चन सेम उसी तरह है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले cos x जो दिया हुआ है वो a upon में b, तो हम मानते हैं एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल में ये वाला एंगल को हमने x मान लेते हैं, हम नहीं नामकरण इसका करते हैं, a b c d नहीं लिखते हैं, हमने x मान लिया, तो x के सामने वाला परपेंडिकुलर ये हो जाएगा बेस, ये हो गया हाइपोटेनियस। तो cos किसके बराबर होता है, वो होता है बेस अपॉन में हाइपोटेनियस। तो बेस की वैल्यू आपका a दिया हुआ है और h की वैल्यू क्या दिया b। फिर इस पे कौन सा थ्योरम लगेगा, पाइथागोरस थ्योरम। तो h स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, p square plus b square, p square plus b square. तो h की वैल्यू b स्क्वायर, h की वैल्यू यहां पुट कर दिया, ये p square plus b, b की वैल्यू किसके बराबर दिया हुआ ए स्क्वायर, तो यहां हो जाएगा बी स्क्वायर, इधर लाते हैं तो ए स्क्वायर हो जाएगा, अब इधर बचा आपका पी स्क्वायर। ठीक है, तो P को अगर उधर भेजो, P को उधर भेजो, तो P को उधर भेजोगे तो रूट में क्या आ जाएगा, आ जाएगा b square minus a square आ गया। तो हमारा P की वैल्यू मिल गया। P की वैल्यू किसके बराबर मिला, परपेंडिकुलर। अब हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है कि साइन एक्स, साइन एक्स होता क्या है, वो परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर की वैल्यू किसके बराबर आ गया, वो b square minus a square, और एच की वैल्यू क्या है, एच की वैल्यू बी है। तो देखो ऐसा ऑप्शन में दिख रहा है, हाँ बिल्कुल, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को भी नोट करिए फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हमने, जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ आपका, the value of sine sixty, sine sixty into sine sixty into cos thirty plus sine thirty into क्या हो जाएगा, कॉस सिक्सटी। चलिए साइन सिक्सटी की वैल्यू कितना है, अभी आपने पढ़ा है साइन सिक्सटी की वैल्यू रूट थ्री अपॉन में टू, और कॉस थर्टी की वैल्यू कितना है, वो भी रूट थ्री अपॉन में टू प्लस, और साइन की वैल्यू होता है साइन थर्टी की वैल्यू वन और कॉस की वैल्यू भी वन। अब नीचे हमने मल्टीप्लाई करे, ये हो जाएगा टू टू का मल्टीप्लाई फोर और रूट रूट का मल्टीप्लाई क्या होगा, रूट से हट जाएगा, आएगा थ्री प्लस वन वन का मल्टीप्लाई वन, नीचे हो गया फोर। अब डिनोमिनेटर सेम हो गया तो हो गया यहाँ पर फोर, इधर थ्री प्लस वन हो गया तो क्या आ गया फोर अपॉन में फोर, इसको कैंसिल करोगे तो इसके बराबर आ जाएगा वन के बराबर आ जाएगा। तो ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन था, तो बी की वैल्यू क्या हो गया, वन आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। टू टेन, देखते हैं ये हमारा जो क्वेश्चन दिया हुआ है कि टू टेन थर्टी अपॉन में one plus tan square thirty, इसकी वैल्यू पूछा जा रहा है। पहले टेन थर्टी की वैल्यू क्या होता है, टेन थर्टी की वैल्यू क्या होता है, वन अपॉन में रूट थ्री होता है। नीचे one plus one plus tan thirty की वैल्यू भी यहाँ पर भी वन अपॉन में रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। अब अगर इसको हमें सॉल्व करना है, इसको हमें सॉल्व करना है तो हम क्या करेंगे कि टू अपॉन में रूट थ्री हो गया और इसको सॉल्व करेंगे तो ये वन प्लस यहाँ पर वन का स्क्वायर वन हो जाएगा और रूट थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अब इनका हमने एलसीएम ले लेते हैं, अगर एलसीएम लेते हैं तो क्या आ जाता है, एलसीएम लेते हैं तो तो ये टू टू अपॉन में रूट थ्री हो गया और नीचे इसके डिवाइड में क्या आ रहा है, एलसीएम होगा वन और थ्री का कितना एलसीएम होगा, थ्री होगा। वन के साथ जो भी नंबर होता है वही उसका एलसीएम बन जाता है। तो इधर थ्री बनाना है आपको, थ्री का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करिए तो क्या हो जाएगा, ये थ्री प्लस वन अपॉन में थ्री आ जाएगा। अब देखो ध्यान से, तो इसको हमें सॉल्व करना है, टू अपॉन में रूट थ्री हो गया और ये जो आया नीचे वाला हमारा वो फोर अपॉन में थ्री आ गया। अब आगे वाला सॉल्व करते हैं, तो टू अपॉन में रूट थ्री और नीचे वाले का जब भी हमें ये डिवाइड कर रहे हो, जब भी डिवाइड करते हो तो पहले इसको रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लिकेशन बदलना पड़ता है। तो ये थ्री अपॉन में कितना आ गया, फोर आ गया। इसको कैंसिल करोगे, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो यहाँ आ जाएगा थ्री अपॉन में टू रूट थ्री। अब हम इसका रेशनलाइज कर देते हैं। अगर हम रेशनलाइज करते रहे थ्री रूट थ्री अपॉन में कितना आ जाएगा, देखो ध्यान से, टू मल्टीप्लाई रूट रूट का मल्टीप्लाई करोगे थ्री, ये थ्री थ्री से कैंसिल हो गया, तो ये आ जाएगा रूट थ्री अपॉन में टू। अब ये आया हमारा सॉल्व करके आंसर आया रूट थ्री अपॉन में टू। और रूट थ्री अपॉन में टू किसकी वैल्यू होता है, साइन सिक्सटी की वैल्यू कितना होता है, साइन सिक्सटी की वैल्यू देखो रूट थ्री अपॉन में टू होता है, और कॉस सिक्सटी की वैल्यू जो होता है आपका वन बाई टू होता है, और टेन सिक्सटी की वैल्यू होता है रूट थ्री होता है, और साइन थर्टी की वैल्यू वन। तो कौन, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, साइन सिक्सटी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखो ये क्वेश्चन जो दिया गया है, इस क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, अभी ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, लेकिन आपको जो ऐसा क्वेश्चन आए तो जो मेथड यूज करना है वो ऑप्शन से थ्रू करना है। तो एक बार थर्टी डिग्री प्रूफ इसमें पुट करो, तो हमने क्या करते हैं, पहला वाला ऑप्शन ले लेते हैं। तो हमारा थीटा की वैल्यू किसके बराबर दिया हुआ, थीटा की वैल्यू जो दिया हुआ है वो थीटा इक्वल टू थर्टी डिग्री दिया हुआ, कितना दिया हुआ, थर्टी डिग्री। तो हम इसके लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों में पुट करते हैं। तो साइन टू मल्टीप्लाई थर्टी ये बराबर हो जाएगा टू साइन, टू साइन किसके हो जाएगा, थर्टी के। तो हम देखते हैं क्या दोनों साइड बराबर आ रहे हैं। अगर दोनों साइड बराबर आ रहे हैं इसका मतलब थीटा की वैल्यू पे ही ये दोनों साइड बराबर हो रहे हैं, ठीक है। तो अब हमने क्या करते हैं, यहाँ आ जाएगा आपका साइन सिक्सटी और इधर टू मल्टीप्लाई इसका वन बाई टू ये कैंसिल हो जाएगा। यहाँ सिक्सटी की वैल्यू क्या होता है, रूट थ्री बाई टू, ये वन के बराबर क्या होगा, नहीं बराबर होगा, इसलिए left hand side not equal हो रहा है किसके, राइट हैंड साइड के। तो ये तो वाला ऑप्शन सही नहीं हुआ। अब हमने बी वाला ऑप्शन सही चेक करते हैं, बी वाला ऑप्शन 45 दोनों साइड पुट कर देते हैं। तो यहां पर आप 45 पुट करिए, अगर हम 45 पुट करते हैं तो थीटा इक्वल टू क्या हमें पता चल गया, 45 है, और जो है sine two A equal to two sine sine A. अब यहाँ ए की वैल्यू या थीटा की वैल्यू जो आपका है वो किसके बराबर है, ये ए के भी बराबर है, ठीक है। तो यहाँ हमने साइन टू मल्टीप्लाई 45 और यहाँ टू साइन क्या आ जाएगा, 45 आ जाएगा, और इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, sine 90 equal to two sine 45 है। तो इसको अगर ये वन आ जाएगा, इधर टू मल्टीप्लाई वन अपॉन में रूट टू, ये दोनों बराबर नहीं होंगे, इसलिए ये वाला भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। और सी वाला ऑप्शन पे आते हैं, सी वाला ऑप्शन क्या है आपका, जीरो। तो sine two A equal to two sine क्या हो गया, टू साइन ए। तो ए की वैल्यू आपको पहले पता है जीरो है, तो जीरो डिग्री है, तो यहाँ पर जीरो डिग्री पुट करिए, क्या आ जाएगा, sine two multiply zero equal to two sine zero. तो इधर भी साइन क्या हो गया, साइन जीरो हो गया, और इधर भी टू साइन क्या आ गया, जीरो हो गया। साइन जीरो की वैल्यू जीरो होता है, इधर टू मल्टीप्लाई जीरो करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो दोनों साइड जीरो, तो लेफ्ट हैंड साइड और इसमें बराबर हो गया किसके, राइट हैंड साइड। इसका मतलब इस थीटा की वैल्यू पे इसका जो ए की वैल्यू होगा, ए की वैल्यू होगा वो जीरो होगा। क्या पूछा गया, ए की वैल्यू क्या होगा, जीरो होगा। इस ए के जीरो वाले वैल्यू भी दोनों ये बराबर हो रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमने हम्म sine forty minus A sine thirty और पूछा गया कि find the value of A. ये तो सबसे आसान क्वेश्चन हो गया आपका। इसमें दिया sine forty minus A equal to sine thirty. A की वैल्यू बताओ क्या होगा, ए की वैल्यू, ये साइन साइन से आपको कैंसिल तो नहीं होता लेकिन आप हटा सकते हो ऐसे, तो यहां से हो जाएगा forty minus A equal to thirty. तो एक उधर ले जाओ, थर्टी को उधर लेके आओ, तो आपका क्या हो जाएगा, ए उधर गया तो पॉजिटिव, थर्टी इधर गया तो क्या आएगा फोर्टी माइनस थर्टी, तो यहां से ए की वैल्यू कितना आ जाएगा टेन, ए की वैल्यू क्या आ जाएगा टेन डिग्री आ जाएगा। तो ये इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, कौन सा सही हो जाएगा, सी वाला सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। If sine x plus cos x equal to two then उसकी वैल्यू निकालना। देखो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है और ऐसे क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। Sine x plus cos x equal to two और हमें जो फाइंड करके लाना है, हमें क्या फाइंड करना है, फाइंड करना है कि sine nineteen x plus cosec twenty x.
ये हमें फाइंड करके लाना है, ठीक है। तो चलिए इससे पहले हम देखते हैं कैसे सॉल्व करते हैं। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना है, देखो साइन और कॉसेक की वैल्यू मिल जाए, साइन और कॉसेक की वैल्यू अगर मिल जाता है तो आपको यहाँ पुट कर दोगे तो आपकी वैल्यू मिल जाएगा। तो हमें साइन और कॉसेक की वैल्यू निकालना है, तो साइन और कॉसेक की वैल्यू निकालने के लिए दोनों को एक ही में बदलना है। तो अभी मैंने बताया था कॉसेक को अगर हमने वन अपॉन में साइन लिखते हैं, साइन थीटा है, उसी को तो कॉसेक बोला जाता है, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, यहाँ पर हमने कॉसेक की जगह क्या लिख दिया, वन अपॉन में साइन। अब इनका एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम दोनों का होगा साइन थीटा, तो साइन थीटा को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो साइन स्क्वायर थीटा हो गया और प्लस वन यहाँ पर भी नीचे आ गया साइन थीटा, और यहाँ पर पहले से साइन थीटा था और इधर इक्वल टू टू। अब दोनों का डिनोमिनेटर सेम हो गया तो हमने एक बार लिख लेते हैं साइन थीटा और यहाँ पर क्या हो जाएगा sine square theta plus one equal to two. इसका इधर मल्टीप्लाई, इसका इधर मल्टीप्लाई कर लो तो आ जाएगा आपका sine square theta plus one equal to क्या हो गया, two sine theta, two sine theta हो गया। अब देखो ध्यान से, तो इसको इधर लेके आओ, क्या हो जाएगा sine square theta minus two sine theta, इस चीज को हमने इस साइड लिया तो माइनस में हो गया प्लस वन इक्वल टू जीरो। अब इसको सॉल्व करना है, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तरह, तो हमने बाद में आपको ऐसे मान लो कि sine sine theta equal to हमने एक्स मान लिया, लेट मान लिया हमने कि साइन थीटा किसके बराबर, एक्स बराबर। तो देखो ध्यान से देखो, x square minus two x plus one equal to zero, ऐसा इक्वेशन तो सॉल्व करना आपने सीखा है नाइन्थ में, एट में आपने सॉल्व करना है, तो इसको सॉल्व करना है तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से करो, तो यहां पर क्या हो जाएगा one plus one x plus one equal to zero. हम क्या करते हैं मिडिल टर्म स्प्लिटिंग, इसका कोएफिशिएंट वन और वन का मल्टीप्लाई करोगे तो वन ही आता है, तो वन प्लस वन मिला के जो हमारा नंबर आया उस नंबर का फैक्टराइज करते हैं। यहाँ नंबर आया वन, तो वन का फैक्टराइज करोगे तो क्या आएगा वन इंटू वन, और दो नंबर का सम करने के बाद या टू मिल जाए या सब्ट्रैक्ट करने के बाद मिल जाए, हमें सम करने मिल गया तो यहाँ x square minus one x one x और इसका अंदर मल्टीप्लाई करोगे minus one x plus one equal to zero. तो यहां से यहां से आपको कॉमन करना है, तो यहां से एक्स कॉमन कर लेते एक्स माइनस वन बचेगा, और यहां से माइनस वन कॉमन कर लेते एक्स माइनस वन बचेगा। तो यहां से दोनों फैक्टर क्या है एक्स माइनस वन और अगला भी फैक्टर क्या हो गया एक्स माइनस वन। इसका मतलब हम ऐसे पुट कर सकते हैं कि जो साइन एक्स की वैल्यू साइन है तो sine theta minus one, sine theta दिया हुआ कि एक्स है, हम्म गलत कर दिए, कोई बात नहीं, सबको थीटा या एक्स में बना लेना आप।
ये सारे क्या है, ये x है, ये भी x है, ये भी x है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट x है, ठीक है। तो यहां से हमारे पास साइन की वैल्यू पता चल गया, साइन की वैल्यू साइन ये आ गया किसके बराबर आया, वन के बराबर, ये जीरो के बराबर करोगे, एक बार इसको जीरो करो, एक बार इसको जीरो करो, एक्स की वैल्यू आपने साइन मान रखा है, तो हम यहां से जो साइन, साइन थीटा या साइन एक्स की वैल्यू जो आया वन आया, अब हमें कॉस की वैल्यू निकालना, कॉस की, तो वन अपॉन में, वन अपॉन में कॉसेक भी करेंगे, कॉसेक थीटा भी करेंगे, तो वन अपॉन में वन करोगे तो ये भी किसके बराबर, वन के बराबर आएगा। इसका मतलब आपका वन अपॉन यहां से आपका इसका मल्टीप्लाई कर लो तो जो कॉसेक के कॉसेक थीटा की वैल्यू भी आ गया कितना, वन आ गया, कितना आया, वन आया, और साइन थीटा की वैल्यू भी कितना आया, वन आया। अगर आपको दोनों की वैल्यू वन मिलेगा तो इसमें पुट कर दो, तो देखो वन का पावर नाइनटीन प्लस वन का पावर ट्वेंटी तो किसके बराबर आ जाएगा, तो वन का पावर चाहे जितना भी रखो तो वन ही आने वाला है, और अगले की पावर भी रखोगे तो वन ही आएगा, तो ये ट्वेंटी आ जाएगा, ट्वेंटी बोल रहा हूँ, टू आ जाएगा, कितना आएगा, टू आएगा, वन प्लस वन कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा आपका। तो ध्यान से देखिए ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान था, बस एक्स या थीटा, वो थीटा लिखने की आदत ज्यादा है तो इसलिए थीटा में चला गया सारा, तो इसको ध्यान ना रखते हुए आप क्या रखो कि एक्स में दिया हुआ तो आप एक्स में लेके ही करोगे, सेम करना है। सबसे पहले आपने ऐसे करके एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाया, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जैसी बन जाएगा आपका, तो क्वाड्रेटिक को सॉल्व कर लोगे तो वहां से साइन थीटा की वैल्यू मिल गया, और वहीं से हमने साइन थीटा से कॉसेक थीटा की वैल्यू निकाल लिया, और साइन और कॉसेक थीटा की वैल्यू पुट कर लिया, हमारा किसकी वैल्यू निकल गया जो हमें पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हम्म, seven sine square theta plus three cos square theta equal to four. दो seven sine square theta plus three cos square theta equal to किसके बराबर है, फोर के बराबर है। अब हमें क्या करना है, इसको सॉल्व करके बताना है कि किसके बराबर आ रहा है, किसके बराबर आ रहा है। तो हमें पहले तो सॉल्व सिंप्लीफाई करना है। देखो साइन और कॉस है तो दोनों को हमने एक आइडेंटिटी बताया गया था कि sine, sine square theta plus क्या होता है, cos square theta equal to one होता है। तो हम यहां से क्या करते हैं कि साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालते हैं, तो कॉस स्क्वायर को उधर भेजो तो वन माइनस क्या आ जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे हमने क्या पुट कर देते हैं, यहाँ पर हमने जो पुट करते हैं वो one minus cos square theta, तो सेवन आ जाएगा one minus cos square theta plus three cos square theta equal to four. Seven का अंदर मल्टीप्लाई सेवन माइनस सेवन क्या आ जाएगा, cos square theta plus three cos square theta equal to four. इन दोनों को सॉल्व करो, इन दोनों को सॉल्व, सेवन को उधर भेजो तो आ जाएगा किसमें, वो माइनस में चला जाएगा। चलो ये सेवन में से थ्री को माइनस करो तो कितना आएगा, फोर कॉस स्क्वायर थीटा। और इधर हम भेजते हैं इसको, अगर हम इसको इधर भेज देते हैं तो क्या आ जाएगा, ये फोर था और माइनस सेवन आ जाएगा, तो minus four cos square theta equal to minus three आ गया। तो देखते हैं क्या आता है। तो यहां से हो गया आपका cos square theta, minus minus दोनों साइड से कैंसिल हो गया आपका, तो थ्री अपॉन में क्या आ गया फोर, स्क्वायर को उधर भेजो तो स्क्वायर क्या हो जाएगा, स्क्वायर रूट में आ जाएगा, तो रूट में थ्री अपॉन में फोर हो गया। और फोर जो परफेक्ट स्क्वायर नंबर है बाहर निकल जाएगा, लेकिन रूट थ्री नहीं निकल पाएगा, तो इसको हम बोलेंगे रूट थ्री अपॉन में टू। तो क्या ऐसा आया हुआ कहीं पर? नहीं, ये टेन में पूछा गया है, टेन में पूछा गया है, तो टेन में निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले आप इसकी वैल्यू निकालिए। देखो ये थीटा हमने मान के चलते हैं, थीटा के सामने वाला बेस होगा, परपेंडिकुलर होगा, तो ये परपेंडिकुलर नहीं पता हमें, बेस इसका पता है, ये होता है बेस अपॉन में हाइपोटेनियस, तो बेस इसका हो जाएगा रूट थ्री और ये आ जाएगा टू। अब हमें निकालना है तो क्या करेंगे, H square equal to P square plus B square, तो एच की वैल्यू टू का स्क्वायर मतलब फोर आ जाएगा, प्लस पी की वैल्यू निकालना है और बी का क्या है, रूट थ्री का स्क्वायर है, तो रूट थ्री का स्क्वायर, रूट का स्क्वायर करो तो रूट हट जाएगा, तो फोर और प्लस इधर इधर लाओगे तो minus four minus three equal to किसके आ गया, पी स्क्वायर आ गया, और यहां से पी स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, और पी की वैल्यू किसकी हो जाएगा, वन ही होगा, इसका रूट वन ही आ जाएगा। तो ये तो हो गया आपका वन। अब हमें टेन की वैल्यू निकालना है, तो टेन, टेन थीटा होता है पी अपॉन में बी, तो वन अपॉन में क्या हो जाएगा, रूट थ्री, तो ये आंसर बन जाएगा। देखो बी की वैल्यू रूट थ्री है। क्वेश्चन अच्छा था थोड़ा बहुत। सबसे पहले इसको सॉल्व करके हमने क्या बन गया हमारा, कॉस की वैल्यू आ गई, कॉस से हमने क्या निकाल लिया, टेन निकाल लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और इसको फटाफट नोट करिए। हम्म, तो ये भी क्वेश्चन आ गया, बिल्कुल सिंपल सीधा। क्या बोला गया है कि इसमें, इसमें क्या दिया हुआ आपका कि साइन Sine A equal to one upon में टू एंड एंड क्या दिया हुआ है, कॉस बी इक्वल टू क्या दिया, वन अपॉन में रूट टू। अब ये बताओ साइन के किस वैल्यू पे वन अपॉन टू होता है, साइन के किस वैल्यू पे वन अपॉन में टू होता है। तो साइन का जो अगर देखा जाए तो साइन थर्टी का होता है, किसका होता है, साइन थर्टी। इस साइन को साइन से हमने ये मानते हैं कि हमने हटा दिया अभी, तो ए की वैल्यू किसके बराबर आ गया, ए की वैल्यू आ गया थर्टी डिग्री। कितना आ गया, थर्टी डिग्री। और यहां देखते हैं हमने कि कॉस के किस वैल्यू पे ये वन बाय रूट टू देता है, तो ये कॉस फोर्टी फाइव पे देता है। तो ये कॉस को कॉस से माना हटा दिया तो बी की वैल्यू कितना आ गया, ये फोर्टी फाइव आ गया। कितना आ गया, फोर्टी फाइव आ गया। बी की वैल्यू आ गया आपका फोर्टी फाइव आ गया। ए और बी की वैल्यू पता चल गया, तो ये बोले ए प्लस बी किसके बराबर आने वाला, तो A plus A plus B करोगे तो थर्टी प्लस फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव किसके बराबर आ जाएगा, ये सेवेंटी फाइव डिग्री के बराबर आ जाएगा, जो आपका ये मेन आंसर ये है। तो सेवेंटी फाइव कौन सा, सी वाला ऑप्शन सही है। तो फटाफट नोट करिए और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हम्म, इसमें दिया sine theta minus cos theta equal to zero. देखो फिर क्वेश्चन आया तो बता रहे हैं थीटा की कौन सी वैल्यू, तो ऐसा जब भी क्वेश्चन आए तो आपको ऑप्शन से चेक कर सकते हैं, या आप अगर वैल्यू निकाल पाते हैं तो निकालिए। तो हमें क्या करना है, माइनस में उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस में आ जाएगा। अब बताओ ये थीटा की कौन सी वैल्यू पुट करोगे जो दोनों साइड क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो ऑप्शन आप पुट करोगे तो 45 हो जाएगा, क्या हो जाएगा, 45। तो 40, बाकी 90 पे दोनों बराबर नहीं, 90 पे ये 1 होता है, ये होता है 0, ये 30 पे क्या होता है वन बाई टू, लेकिन 30 पे root three by two, forty five पे वन बाई टू होता है और इधर भी क्या होता है वन बाई टू। तो इधर हमने अगर 45 थीटा की वैल्यू पुट करते हो साइन 45, और इधर भी क्या करते हो साइन कॉस 45 पुट करते हो, तो दोनों की वैल्यू क्या आ जाएगा वन बाई रूट टू, इधर भी क्या आ जाएगा वन बाई रूट टू, दोनों साइड बराबर हो गए, तो ये थीटा की वैल्यू हो गया आपका। तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा। और इसको करने का और भी तरीका है, देखो हमने ऐसे कर लिया कि sine theta, sine theta upon equal किसके हो गया कॉस थीटा, कॉस थीटा के साथ हमने वन का मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो वन के मल्टीप्लाई में तो इधर आएगा तो क्या हो जाएगा डिवाइड में हो जाएगा, तो यहां से हो गया साइन थीटा अपॉन में क्या हो गया कॉस थीटा, और इधर क्या हो गया वन। तो ये बनेगा साइन थीटा कॉस थीटा किसके बराबर हो गया टेन थीटा, और टेन थीटा वन किस पे होता है, टेन आपका 45 पे वन होता है, टेन थीटा इक्वल टू इसको हम बोल सकते हैं टेन फोर्टी फाइव पे, तो ये टेन टेन से हट जाएगा तो zero equal to theta equal to क्या आ जाएगा 45 आ जाएगा आपका। तो ऐसे भी कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
The value of sine 45 and cos 45, कितना आसान क्वेश्चन दे दिया। फिर आपको वैल्यू पता होना चाहिए, तो साइन 45 प्लस कॉस 45 की वैल्यू क्या होगा, साइन 45 वैल्यू 1 अपॉन में रूट टू प्लस 1 अपॉन में रूट टू, तो ये कितना हो जाएगा, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो रूट टू हो जाएगा, ऊपर क्या हो जाएगा वन प्लस वन टू, लेकिन डिनोमिनेटर में रूट नहीं रहता इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, रेशनलाइज करना पड़ेगा। जब रेशनलाइज करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू रूट टू अपॉन में कितना हो जाएगा, ये टू बाहर निकल जाएगा, इसको कैंसिल करेंगे तो क्या आ जाएगा रूट टू। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। तो चलिए इसको भी फटाफट नोट करिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमने sine A equal to one by two, तो वैल्यू बताओ कॉट ए का, ऐसा क्वेश्चन आपने करके आए हैं। Sine A equal to one by two, तो आपको क्या करना है, सीधे ट्रायंगल बनाना है, एक को 90 मानना है आपको, ठीक है, और इसको मान लेते हैं हमने ए, और ऐसे मानते हैं ए बी सी, तो ए से कोई देख रहा है, मतलब यहां से कोई ऑब्जर्व कर रहा है, तो उसके सामने वाला परपेंडिकुलर ये हो जाएगा बेस, ये हो जाएगा हाइपोटेनियस, तो ये हो जाएगा 1 के बराबर, और इसका हाइपोटेनियस क्या है 2 के बराबर। हमें क्या फाइंड करना बेस, तो इसमें कौन सा थ्योरम लगा देंगे, Pythagoras theorem, H square equal to P square plus B square. जो सबसे बड़ा साइड होता है अदर टू साइड के स्क्वायर के सम के बरा-, बराबर होता है। तो चलिए एच की वैल्यू 2 का स्क्वायर और पी की वैल्यू कितना 1 का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, तो इधर 2 का स्क्वायर 4 और 1 का स्क्वायर 1 ही होता है, इधर बी का स्क्वायर हो जाएगा और ये आ जाएगा 3 इक्वल टू बी का स्क्वायर, तो बी की वैल्यू कितना आ जाएगा वो रूट थ्री आ जाएगा, कितना आ जाएगा रूट थ्री आ जाएगा आपका, बी की वैल्यू रूट थ्री आ गया। अब ये रूट मिल गया आपका, ये हो गया रूट थ्री। अब रूट थ्री मिल गया, हमें कुछ भी पूछा जा रहा है, कॉट, कॉट ए पूछे, कॉट ए मतलब इसी एंगल से ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो इसका मतलब होता क्या है, ये परपेंडिकुलर, ये बेस, ये हाइपोटेनियस रहेगा। तो कॉट ए होता क्या, पी अपॉन बी अपॉन में पी, तो बी की वैल्यू रूट थ्री और पी की वैल्यू किसके बराबर 1, तो रूट थ्री अपॉन में 1, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ये वाला ऑप्शन, इसके नीचे 1 नहीं लगाना जरूरी है इसलिए रूट थ्री हो जाएगा इसका।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा 16 क्वेश्चन है उसमें क्या पूछा गया है, if a triangle ABC is a right angle at C. बोले एक ट्रायंगल है जो राइट एंगल है, किस एंगल पे है, एबीसी में जो हमारे पास है वो एक एबीसी ट्रायंगल दिया हुआ है। एबीसी ट्रायंगल जो है ए बी और सी दिया हुआ। ये बोल रहे हैं कि सी पे, सी पे कैसा बना रहा है, वो राइट एंगल बना रहा है। सी पे जो बना रहा है 90 डिग्री बना रहा है। अच्छा, ट्रायंगल के तीनों एंगल अगर हम मैं बोलूं कि angle A plus angle B plus angle C, angle C, angle C करते हो तो किसके बराबर आएगा, एंगल सी आएगा आपका 180 के बराबर आएगा। चलिए एक एंगल, एक एंगल जो आपका दिया हुआ है वो हमें क्या दिया हुआ है, एक एंगल जो दिया हुआ है angle A plus angle B plus ये 90 डिग्री दिया हुआ सी वाला, तो हमें 180 ये तीनों एंगल का हो जाएगा ए प्लस बी, और 90 को उधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, इधर प्लस में था तो माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, angle A plus angle B equal to कितना आ गया, 90 डिग्री आ गया। ये हमें क्वेश्चन के अंदर जरूरत है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। अब हमें पूछा गया है कि अगर एबीसी एक ट्रायंगल जिसमें सी 90 डिग्री, तो इसका मतलब ए प्लस बी ये दो एंगल का सम भी किसके बराबर होगा, 90 के बराबर होगा। तो हमें बताइए cos, cos A plus B क्या होगा, cos A plus B। अभी आपने निकाल लिया ए प्लस बी की वैल्यू किसके बराबर है, cos, cos A plus B ये 90 के बराबर है, और cos 90 की वैल्यू क्या होता है, cos 90 की वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है। किसके बराबर होता है, जीरो होता है। अगर यही देखो क्वेश्चन में यहाँ cos यहाँ साइन दे देता, tan दे देता, कॉट दे देता, सेक दे देता, कॉसेक दे देता, कुछ भी दे देता, तो आपको आंसर मान लो यहाँ पर साइन होता है तो साइन, साइन क्या होता है, sine A plus A plus B की वैल्यू किसके बराबर होगा, साइन, साइन जो ए प्लस ए 90 हो जाएगा और 90 की वैल्यू किसके बराबर होता है, 1। तो यहां पर, यहां पर जो हमारा ऑप्शन होने वाला है क्या होगा, जीरो होगा। अगर यही साइन में कन्वर्ट कर देगा तो उसका आंसर क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो चलिए इसको फटाफट नोट करिए, हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ठीक है, 17 क्वेश्चन जो हमारा है, the value of tan 0, tan 1, tan 2, मतलब 0 से स्टार्ट करके 189 तक जा रहे हैं। कहां तक जा रहे हैं, तो हमें पूछा गया है किसकी वैल्यू बताइए कि क्या होगा, tan 0 degree into tan 1 degree tan 2 degree tan 3 degree टेन थ्री डिग्री, फिर इसके बाद टेन फोर डिग्री, ऐसे करते करते हमने कहां तक गए, टेन टेन एट्टी नाइन डिग्री। ठीक है, अब ध्यान से देखने की कोशिश करो कि टेन जीरो की वैल्यू क्या होता है, टेन जीरो की वैल्यू क्या होता है, जीरो, और जीरो के साथ किसी भी एंगल का मल्टीप्लाई करो चाहे जितना भी है, वो सबका आंसर क्या कर देगा, जीरो कर देगा। तो ये क्वेश्चन देखने में आपको लग रहा था कि थोड़ा सा टफ हो सकता है, लेकिन बिल्कुल आसान है। तो हमारे पास कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, इसका ए वाला ऑप्शन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ठीक है, इसमें दिया हुआ कि sine, sine A plus sine square A equal to one, ये हमें दिया हुआ है। देन द वैल्यू ऑफ, हमें किसकी वैल्यू फाइंड करना है, हमें इसकी वैल्यू फाइंड करना है। क्या करना है हमें, cos square A plus cos की पावर फोर ए की वैल्यू फाइंड करके लाना है। तो sine A plus sine square A equal to one दिया हुआ था, हमें cos square A plus cos की पावर फोर की वैल्यू फाइंड करना है। तो इसकी वैल्यू क्या होगा, कैसे निकालेंगे, तो चलिए हम कोशिश करते हैं। हमें क्या करना है, हमें क्या करना है कि हम पहले इस जो हमें गिवन है, जो हमें गिवन है उसके हिसाब से हम कुछ ना कुछ फाइंड करते हैं। अब इसमें हमने जो फाइंड कर रहे हैं, देखो हम क्या करते हैं कि साइन ए को इधर छोड़ते हैं और साइन स्क्वायर को उधर ले जाते हैं, तो वन माइनस क्या आ जाएगा, साइन स्क्वायर ए आ जाएगा। और आपने पढ़ा है कि one minus sine square A, one minus sine square A किसके बराबर हो जाता है, वो कॉस स्क्वायर ए के बराबर हो जाता है। ये हो जाता है कॉस स्क्वायर ए के बराबर हो जाता है। ये तो हमने फॉर्मूले से निकाले थे, ठीक है, ये आपका फॉर्मूले से आया था। अब हमें क्या करना, वन माइनस साइन स्क्वायर के जगह, one minus sine square A की जगह हमने क्या पुट कर देने वाले हैं, ये कॉस स्क्वायर को। तो यहां पर आ जाएगा कि sine square A, sine A square नहीं है इसमें, साइन ए जो बराबर आ जाएगा वो किसके बराबर हो जाएगा, ये इधर आ जाएगा कॉस स्क्वायर ए के बराबर आ जाएगा। तो हम यहां से कॉस की वैल्यू निकालते हैं। अब कॉस की वैल्यू निकालेंगे तो स्क्वायर को इधर भेजना पड़ेगा, तो कॉस जो कॉस ए, कॉस ए आ गया, अंडर रूट क्या आ जाएगा, अंडर रूट आ जाएगा आपका साइन ए आ जाएगा। तो ये तो हमारा इससे निकला, ये हम किससे निकालें, इससे निकले। अब हमारे पास इससे हमें एक वैल्यू मिल गया कि कॉस ए की वैल्यू, कॉस ए की वैल्यू हम इसमें दोनों में पुट कर देते हैं, और कॉस ए की वैल्यू पुट करते हैं तो देखते हैं किसके बराबर आ जाता है। चलिए इसमें हमने पुट करते हैं, अब जो आया कॉस की वैल्यू आया आपका साइन ए, वो भी किसमें आया, रूट में आया, इसका क्या हो जाएगा पावर टू प्लस प्लस। अब आगे आते हैं हमने कि इसको करते हैं।
इसको हम लिख सकते हैं, या तो ऐसे लिख सकते थे हमने कॉस स्क्वायर ए की वैल्यू तो पहले निकल चुका है साइन ए, तो हमने कॉस स्क्वायर यहाँ साइन ए पुट कर देते हैं। क्या करते हैं हमने, इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं। तो यहाँ पर हमने करते हैं जो कॉस स्क्वायर ए प्लस इसको लिख देते हैं कॉस स्क्वायर ए और इसका पावर क्या हो जाएगा टू, पावर का पावर फिर कॉस की पावर फोर हो जाएगा। कॉस स्क्वायर ए की वैल्यू आपका साइन के बराबर है, तो ये दोनों जगह पुट कर दो, यहाँ आ जाएगा क्या कि साइन ए प्लस यहाँ क्या जाएगा साइन स्क्वायर ए। अच्छा, ऐसा कुछ आपने अभी देखा है? ऐसा कुछ आपने देखा है कहीं पर? बिल्कुल देखा है। तो ऐसा कहां पर देखा है आपने? ऐसा कहां पर देखा है? ये पहला ही इक्वेशन था आपका कि sine A plus sine square A किसके बराबर होता है, ये वन के बराबर दिया, तो इसके आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा आंसर सही हो जाएगा? तो हमने इसको जो ये हमें जो पूछा गया था वो हमारा किसमें आ गया, जैसे हम इसका यूज करें वैसे हमारा sine A plus sine square A के बराबर आ गया। तो हमारा पहले से ही पता है कि हमें वन के बराबर होता है, इस क्वेश्चन में गिवन था। तो चलिए इसको फटाफट नोट करिए, ये बराबर हो जाएगा आपका वन के बराबर हो जाएगा, तो इसका आंसर आपका ये वाला सही हो जाएगा। ठीक है, अब 19 question, the value of one plus. देखो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट और एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, कई बार आया हुआ, कई सालों आए हुए हैं, ऐसा नहीं पहली बार आया हुआ। तो इस क्वेश्चन को करना है हमें। तो वन प्लस क्या दिया हुआ है, cot theta minus cosec theta और one plus tan theta plus क्या है सेक थीटा, ये दिया हुआ है। इसको बोले सॉल्व करने के बाद आपका ऑप्शन क्या मिलेगा, इसको वैल्यू फाइंड करना है। तो जब भी आपका क्वेश्चन सॉल्व करना है तो हमेशा करने का तरीका लिया करो आप। तरीका क्या है कि आप जो भी है, जो भी रेशियो है, साइन कॉस टेन कॉट, सबको साइन और कॉस में बदलो। किसमें बदलो? सबको साइन और कॉस में बदलो। अभी आपको कॉट का पढ़ाया गया था, जो कॉट थीटा होता है वो साइन और कॉस के टर्म में क्या होता है, कॉस थीटा अपॉन में क्या होता है, साइन थीटा होता है। और इसके अलावा क्या पढ़ाया गया आपका कि कॉसेक का क्या होता है, कॉसेक थीटा का होता है आपका वन अपॉन में साइन थीटा। फिर आगे आ जाते हैं हमने टेन का क्या होता है, टेन थीटा का हो जाता है आपका साइन थीटा अपॉन में क्या हो जाता है, कॉस थीटा हो जाता है। फिर इसके बाद सेक थीटा का अगर देखा जाए, सेक थीटा को हमने बदल सकते हैं कॉस में, तो कॉस थीटा हो गया। तो ये तो हमें साइन और कॉस में बदलने, अब हम क्या करते हैं इसको इसमें पुट करते हैं। तो यहां पर वन प्लस कॉट को अगर बदलना चाहोगे तो क्या हो जाएगा, कॉस थीटा अपॉन में क्या होता है, साइन और कॉस में सबको बदलना है, सारे रेशियो को। अगर साइन और कॉस में, तब उसके आगे हम सोचेंगे कि हमें क्या करना है, पहले साइन और कॉस में बदलना है। और ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन में साइन थीटा हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन प्लस ये आ जाएगा साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा, ठीक है, यहाँ पर प्लस वन अपॉन में कॉस थीटा हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं अब इनका सारे का सारे का जो सारे के सारे के डिनोमिनेटर सेम करने, यहाँ पर भी सबका डिनोमिनेटर सेम करने, तो हमें क्या करना है, यहाँ कॉस कॉस है, यहाँ पर क्या बनाओगे जो सेम हो जाएगा, यहाँ पर भी आप कॉस ले कॉस बना दो तो आपका क्या हो जाएगा, सारे का डिनोमिनेटर सेम हो जाएगा। इसका मतलब हमने इसका एलसीएम ले लिया, एलसीएम क्या होगा, कॉस थीटा, और इसका एलसीएम क्या होगा, यहाँ पर साइन है, यहाँ पर साइन है, और इसका डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, साइन हो जाएगा। तो साइन का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे तो वन के साथ साइन का मल्टीप्लाई करोगे तो साइन थीटा हो गया, प्लस कॉस थीटा पहले से ही था, ये माइनस वन, और सबके नीचे क्या बन गया, ये बन गया साइन थीटा। यहाँ पर भी ये तो पहले से यहाँ दोनों जगह था, ये हो गया आपका साइन थीटा, ठीक है। और यहाँ पर देखते हैं ये कॉस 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 का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करो, कॉस का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे तो कॉस थीटा अपॉन में क्या हो जाएगा, cos theta plus sine theta upon में cos theta plus one upon में कॉस थीटा, ठीक है। अब सारे का सारे का डिनोमिनेटर सेम हो गया, तो यहाँ पर क्या आ गया, ये साइन थीटा और ऊपर क्या हो जाएगा, sine theta plus cos theta minus one, ये बन गया। और यहां पर क्या बन जाएगा, cos theta plus sine theta plus one, और नीचे क्या आ जाएगा आपका, कॉस थीटा आ जाएगा आपका, ठीक है। देखो यहां पर हमें क्या करना है, हमें ये करना है कि अब इसको आगे कर क्या सकते हैं। अभी तक हमने साइन और कॉस में बदला, साइन और कॉस में बदलते हमें दिखा कि अब इसके अगला हम क्या करते हैं, एलसीएम ले लेते हैं। फिर अगला स्टेप क्या दिख रहा है आपका, साइन और कॉस के बाद अब आगे इसको मल्टीप्लाई या डिवाइड कुछ कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है कि अब हम मल्टीप्लाई करते हैं, इसको एक ब्रैकेट मान लेते, इसको हम एक ब्रैकेट मान लेते। तो इसको मानते हैं कि जो ये बना, ये बना जो आपका वो क्या बन गया, वो ए ये बन गया और माइनस बी, ऐसा कुछ यहां बना, और यहां पर जो बना वो ए और प्लस बी। तो इसका फॉर्मूला जो होता है आपका क्या क्या हो जाता है, A square minus B square हो जाता है। तो ए की वैल्यू किसके बराबर, sine theta plus cos theta, और बी की वैल्यू वन, यहां पर भी ए की वैल्यू वही है और बी की वैल्यू क्या है वन, और नीचे का नीचे से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो चलिए अब करते हैं हमने, तो साइन यहां आ जाएगा कि साइन यहां पर ए की वैल्यू पुट करो, sine theta plus cos theta, ये ए की वैल्यू था, इसका स्क्वायर हो गया और इसकी वैल्यू वन था, वन का स्क्वायर हो जाएगा, और नीचे का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, साइन थीटा इंटू क्या हो जाएगा, कॉस थीटा आ जाएगा। अब आगे जो सॉल्व करते हैं यहाँ पर a plus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाते हैं, तो sine square theta a square plus b square plus two a b sine theta into cos theta minus one हो गया। और नीचे क्या डिवाइड चल रहा है आपका, साइन थीटा इंटू क्या हो जाएगा, कॉस थीटा। अब ये देखो ध्यान से कि हमने क्या करा, इसमें a plus B का होल स्क्वायर लगा दिया, a square plus b square plus two a b minus one पहले से था आपको। अब हमें क्या करना है, sine square theta plus cos square theta की वैल्यू किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है। तो आपका यहां पर हो जाएगा वन और ये two sine theta into cos theta minus one और डिवाइड बाई क्या हो जाएगा, sine theta into cos theta हो गया। ये वन से वन कैंसिल हो गया। अब बचा जो आपका वो टू साइन थीटा इंटू क्या बचा, कॉस थीटा, और नीचे क्या आ गया, sine theta into cos theta. ये कैंसिल हो जाएगा तो आ जाएगा आपका टू, इसका आंसर हो गया टू। देखो जब भी ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी वाले क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो सबसे पहला काम साइन और कॉस बदलना है। फिर आगे देखो क्या एलसीएम हो रहा है, कहीं मल्टीप्लाई हो रहा है, कोई फॉर्मूला लग रहा है। तो हमने देखा यहाँ एलसीएम हो रहा है, फिर एलसीएम लेने के बाद जो बना उसके बाद हमने मल्टीप्लाई करा, तो मल्टीप्लाई करने में हमने फॉर्मूला लगा दिया A minus B A plus B का, तो A square minus B square बन गया। फिर यहाँ पर हमने नीचे जैसे बना उसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा दिया और उसको सॉल्व करते हैं, हमारे पास आंसर क्या आ गया, टू आ गया। चलो हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, इसको फटाफट नोट करिए। ठीक है, अब देखो ट्वेंटी वाला क्वेश्चन जो दिया गया आपका, साइन थीटा अपॉन में वन प्लस कॉस थीटा। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना है कि हमें ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें इसके, इसके जैसा ही इसके बनाना है आपको। इसको रैशनलाइज बोला जाएगा, रैशनलाइज कर देते हैं हमने, तो रैशनलाइज कर देते हैं। तो रैशनलाइज क्या होगा, यहाँ पर प्लस यहाँ पर माइनस आ जाएगा कॉस थीटा, और यहाँ पर हमने क्या करेंगे, वन माइनस कॉस थीटा से मल्टीप्लाई कर देंगे। चलिए अब ऊपर आ गया आपका क्या, sine theta, sine theta one minus cos theta, और नीचे क्या हो जाएगा, one plus A plus B A minus B, A plus B A minus B. अभी बताया था A square minus B square, A की वैल्यू आपका हो जाएगा वन का स्क्वायर और बी की वैल्यू आ जाएगा आपका क्या, कॉस स्क्वायर थीटा। ठीक है, यह आ जाएगा आपका sine theta one minus cos theta और नीचे क्या आ जाएगा one minus cos square theta. ठीक है, तो one minus cos square theta किसके बराबर होता है, वो साइन थीटा के बराबर हो जाता है। ठीक है, ये हो जाता है आपका किसके बराबर हो जाता है, sine theta, sine square theta के बराबर। इससे एक साइन कैंसिल हो जाएगा, तो जो बचा आपका one minus cos theta upon में क्या हो गया, साइन थीटा। ऐसा कोई ऑप्शन मिल रहा है? नहीं मिल रहा, तो हम ऑप्शन से चेक करते हैं। वन माइनस, देखो one plus cos theta upon में साइन थीटा है, और यहाँ one minus cos theta upon में कॉस थीटा है, यहाँ one minus cos theta upon में साइन थीटा। इसका मतलब कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही, सी वाला ऑप्शन हो जाएगा आपका सही। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमने फटाफट इसको नोट करिए। Twenty one question, twenty one question जो दिया हुआ आपका वो रूट में one plus sine theta upon में वन माइनस साइन थीटा ये दिया हुआ। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो उसको पहले एक रूट में कर लो आपका, वन प्लस क्या हो जाएगा साइन थीटा अपॉन में वन माइनस क्या हो जाएगा साइन थीटा। अब इससे हमने क्या करते, इसका रूट हटाने का काम करना। तो रूट कब हटेगा, जब नीचे हमने क्या करे इसके रैशनलाइज कर दे। हमें कुछ नहीं करना, अभी हम इसको जैसे पीछे वाला क्वेश्चन को रैशनलाइज करें तो वैसे इसको करना है। तो हमें क्या करना है, वन प्लस साइन थीटा से क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। अभी रूट को हम नहीं सोच रहे हैं हटाना, हम बस क्या करें रूट के अंदर ही इसका रैशनलाइज कर दिए। अब रैशनलाइज करा हमने तो ऊपर वाला देखो सेम सेम आ गया। जब ऊपर सेम आ गया आपका तो क्या होगा, अगर सेम नंबर का सेम नंबर मल्टीप्लाई करो तो क्या हो जाता है, वो सेम ही का उसका पावर क्या ऐड करके उसकी पावर को टू कर देता है, और नीचे क्या बन जाएगा a minus b a plus b, फिर वही a square minus b square, तो वन का square minus sine square theta हो गया। तो वो ए का स्क्वायर और बी का स्क्वायर कर दिया। अब आगे आते हैं, अगर देखो अब अगर ये रूट के अंदर कोई सेम चीज दो बार आ गया, रूट के अंदर सेम चीज दो बार आ गया तो रूट से क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। रूट से क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। अगर रूट से बाहर निकल जाता है तो बचेगा क्या, one plus sine theta upon में क्या आ जाएगा, one minus sine square theta. One minus sine square theta को हमने ये रूट के अंदर अभी रहेगा ये वाला, तो one minus sine square theta को हमने क्या लिख सकते हैं, ये कॉस स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। अब देखो ये भी रूट से बाहर निकल जाएगा, ये भी रूट से बाहर निकल गया तो आपका क्या हो जाएगा, तो ये हो गया वन प्लस साइन थीटा और नीचे क्या हो गया, नीचे क्या हो गया कॉस थीटा, कॉस थीटा। अब देखो इसको लिखने का तरीका करते हैं, एक बार हमने कॉस को वन के नीचे ले जाते हैं और प्लस साइन थीटा के नीचे क्या ले जाते हैं, कॉस थीटा के ले जाते हैं। तो वन अपॉन में कॉस थीटा, वन अपॉन में कॉस थीटा जो होता है वो किसके बराबर होता है, वो सेक थीटा के बराबर होता है। और साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा किसके बराबर होता है, वो टेन थीटा होता है। तो ये हो जाएगा कौन सा ऑप्शन सही इसका, sec theta plus tan theta, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, इसको फटाफट आप नोट करिए। हम्म, अब लो फिर सेम ही क्वेश्चन दोबारा आ गया आपका। इस क्वेश्चन को करने के लिए पहले आप वीडियो को पॉज करिए, फिर इसके बाद देखिए आपने कि सही कराया या गलत कराया। चलिए अब हम करते हैं इस क्वेश्चन को, और करने के लिए मैंने क्या बताया, सबसे पहले उनको एक रूट के अंदर लेना है आपका। वन प्लस क्या हो जाएगा कॉस थीटा, और नीचे क्या आ जाएगा वन माइनस कॉस थीटा आ जाएगा। अब हमें इसके साथ अगर हमें सॉल्व करना है तो इसको हमें क्या करना पड़ेगा, नीचे वाले का रैशनलाइज करेंगे तो कॉस इसके, और यहाँ पर क्या आ जाएगा वन प्लस कॉस थीटा हो गया, और इसका मल्टीप्लाई करोगे तो ये रूट के अंदर क्या आ जाएगा वन प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, और यहाँ क्या a plus b a minus b, फिर क्या हो जाएगा a square minus b square, a square minus b one का स्क्वायर, और क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। अब इसको क्या लिख सकते हैं हमने वन प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, और नीचे क्या हो जाएगा one minus cos square theta होता किसके बराबर है, ये होता है साइन स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। अब ध्यान से देखने की कोशिश करो कि अगर रूट के अंदर सेम ही चीज दो बार आए, यही सेम चीज दो बार आए तो बाहर निकलता है एक बार, ये भी नीचे वाला भी सेम चीज दो बार आ गया तो दोनों रूट से बाहर निकल जाएंगे, तो यहाँ हो जाएगा one plus cos theta upon में क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा साइन थीटा आ जाएगा। अब हम इसको क्या करते हैं, एक बार वन अपॉन में क्या लिख देते हैं साइन थीटा, और प्लस यहाँ पर क्या करते हैं कॉस थीटा अपॉन में क्या लिख दिया साइन थीटा हो गया, और वन अपॉन में साइन थीटा होता है कॉसेक थीटा के बराबर होता है, और ये होता है कॉट थीटा के बराबर होता है, कॉस अपॉन में साइन। तो देखो cosec theta plus cot theta कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, इसका बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो चलिए फटाफट नोट करिए, और I hope सबने सही करा होगा। ठीक है, ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन, कॉस, तो क्वेश्चन दिया हुआ आपका cos four A minus sine four A. अब ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है कि हम इसको साइन में सारा बदल दें या सारा कॉस में बदल दें। अब देखते हैं कि आंसर क्या, पहले हमने इसको कॉस में बदलते हैं। तो अभी इसके लिए आपने एक फॉर्मूला पढ़ा है, फॉर्मूला क्या पढ़ा आपने, फॉर्मूला पढ़ा है कि साइन स्क्वायर ए प्लस क्या हो जाएगा? कॉस स्क्वायर ए अगर दोनों जगह हो sine square theta plus cos square theta equal to one था। अब हम क्या करते, यहाँ से किसी एक में बदलना है तो हमें क्या करना है, साइन को कॉस में बदलना है, तो क्या करते हमने साइन की वैल्यू निकाल देते हैं यहाँ पर। तो साइन स्क्वायर ए किसके बराबर आता था, one minus cos square A के बराबर आता है। तो यहाँ पर पुट करिए, यहाँ पर अगर हमने पुट करेंगे, यहाँ पर पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, कॉस फोर ए माइनस यहाँ पर क्या आ जाएगा, one minus cos square A का पावर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। नहीं, हमने साइन स्क्वायर की जगह पुट करना है, तो ध्यान से देखना थोड़ा सा, पहले इसको कन्वर्ट कर लेते हैं तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, देखो ये कॉस फोर ए और इसको लिख लिया हमने कि साइन स्क्वायर ए और इसका पावर फिर टू। अब देखो स्क्वायर का स्क्वायर फिर पावर फोर हो जाएगा, लेकिन हमें साइन स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है, कितना है, one minus cos square A है। तो अब हमें यहाँ पर पुट कर देना है, यहाँ पर पुट करेंगे तो कॉस फोर ए हो गया और यहाँ पर हमने क्या करने वाले हैं, one minus cos square A put कर दिए। अब इसका ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाओ तो क्या हो जाएगा, कॉस फोर ए और इसका आ जाएगा वन का square A square plus B square minus two A B, two into one into cos square A, ये हो जाएगा कॉस फोर ए। और अब इसको हमने सॉल्व करते, वन का स्क्वायर वन हो गया और ये हो जाएगा स्क्वायर का पावर का पावर है, तो इसको हमने क्या लिख सकते हैं, कॉस फोर ए लिख सकते हैं और यहाँ पर minus two cos square A. ठीक है, अब देखो माइनस का अंदर मल्टीप्लाई कर रहे हैं, माइनस का अगर अंदर मल्टीप्लाई करे तो ये जो कॉस फोर ए और अंदर मल्टीप्लाई होगा तो प्लस माइनस का minus one minus cos four A, फिर यहाँ माइनस माइनस का क्या हो जाएगा, plus two cos square A. देखो ये दोनों तो कैंसिल हो गए, अब बचा क्या रह गया, बचा रह गया जो पॉजिटिव में उसको हम पहले लिख लेते, ये बचा रह गया माइनस वन। कहीं पर ऐसा दिख रहा है आपका, क्या ऐसा दिख रहा है आपको, दिख रहा है कोई ऑप्शन? हाँ, ऑप्शन आपका बी वाला है, तो ये बी वाला हमें देखो कॉस में ही बदलने में आ गया। आप अगर कहीं पर साइन में दिया रहता तो आपको साइन वाला भी चेक करना पड़ता, पहले आप साइन में पूरा बदलो तो साइन में ऑप्शन हो सकता है, दो बार आपको सॉल्व करना पड़ सकता है, लेकिन हमारा आंसर पहले ही मिल गया तो हमें आगे सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। तो हमारा इसको ऑप्शन हो गया कौन सा, ट्वेंटी थ्री का जो है वो बी वाला ऑप्शन हो गया। चलिए इसको भी नोट करिए फटाफट, आगे वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ देखो ये क्वेश्चन करना है आपको, Sine theta one minus cos theta plus cot theta, cos नहीं है, कॉट थीटा, और आ जाएगा कॉस थीटा अपॉन में वन माइनस क्या हो जाएगा टेन थीटा। अब मैंने बताया इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो देखो साइन और कॉस में सारे नहीं दिख रहे, अगर साइन और कॉस में नहीं तो बदलो। कॉट का क्या होता था कॉस अपॉन में साइन, टेन का क्या होता है साइन अपॉन में कॉस। तो अब हमें क्या करना है, बस यहां पर पुट करना है कि साइन थीटा और वन माइनस यहां पर क्या हो जाएगा, ये कॉस थीटा अपॉन में साइन थीटा हो जाएगा और प्लस कॉस थीटा और यहाँ क्या हो जाएगा one minus sine theta upon में क्या हो जाएगा कॉस थीटा हो जाएगा वन वन। अब देखो हमें क्या करना है, साइन और कॉस में बदल लिया, अब हमें नीचे का एलसीएम लेना है, तो साइन यहाँ पर भी यहाँ साइन बनाना है, यहाँ कॉस है तो यहाँ भी कॉस बनाना है, तो हमें साइन का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना है और यहाँ पर किसका मल्टीप्लाई करना है, कॉस का करना है। तो ये आ जाएगा आपका कि साइन थीटा अपॉन में यहाँ आ जाएगा sine theta minus cos theta और नीचे क्या हो जाएगा दोनों जगह साइन थीटा हो गया, ठीक है, दोनों जगह साइन थीटा हो गया तो एक बार लिख देते हैं, और यहाँ आपका प्लस और ये हो जाएगा कॉस थीटा और नीचे क्या हो जाएगा, अब यहाँ कॉस बनाना तो कॉस का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करो, cos theta minus sine theta और नीचे क्या आ जाएगा आपका, आ जाएगा कॉस थीटा आ जाएगा। अब देखो हम क्या करते हैं, इसका मल्टीप्लाई करते हैं, तो कभी भी ऐसे देखो ये साइन के नीचे हमने वन बना लेते हैं, साइन वन हो गया और कॉस के नीचे भी क्या बना लेते हैं वन, तो ये हो जाएगा देखो साइन थीटा, हम क्या करते हैं साइन थीटा अपॉन में वन, इसको मल्टीप्लाई करें नीचे वाले का, ये दोनों डिवाइड में, तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, रेसिप्रोकल करोगे तो यहाँ आ जाएगा साइन थीटा और यहाँ पर क्या हो जाएगा sine theta minus cos theta, sine theta minus cos theta हो जाएगा, ठीक है। और प्लस, प्लस जो है आपका यहां पर भी वन बनाया था हमने, कॉस, कॉस थीटा अपॉन में वन मल्टीप्लाई नीचे का रेसिप्रोकल हो जाएगा, क्या हो जाएगा कॉस थीटा अपॉन में, कॉस थीटा अपॉन में यहां आ जाएगा cos theta minus sine theta. चलिए अब ऊपर मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा और नीचे क्या हो जाएगा sine theta minus cos theta plus यहां क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा और यहां हो जाएगा cos theta minus sine theta. अब ध्यान से देखो कि जो ये नीचे वाला ब्रैकेट में लिखा गया वो क्या दोनों जगह सेम है? अगर मैं बोलूं कि टू माइनस थ्री करो और थ्री माइनस टू करो, क्या दोनों बराबर हैं? अभी तक तो नहीं बराबर, क्योंकि यहाँ आंसर आएगा माइनस वन, यहाँ आएगा वन। लेकिन जैसे यहाँ पर आपको माइनस कॉमन कर लोगे, माइनस कॉमन कर लोगे तो ये वाला भी हमारा क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, बस माइनस को कॉमन करना है। अब देखो माइनस कॉमन करते ही दोनों जगह क्या मिल जाएगा, सेम मिल जाएगा। तो हम क्या करते हैं, यहां से माइनस कॉमन करते हैं, तो ये आ जाएगा साइन स्क्वायर थीटा अपॉन में sine theta minus cos theta, और यहां से माइनस कॉमन करा तो प्लस माइनस का माइनस हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, और नीचे क्या हो जाएगा, माइनस कॉमन करते ही, कॉमन करते ही माइनस वाला प्लस में हो जाएगा, माइनस वाला क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, और प्लस वाला किसमें हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। देखो उल्टा हो गया आपका। अब दोनों ब्रैकेट में सेम हो गया, अब दोनों को हमने कॉमन निकाल लेते हैं। अगर या दोनों ब्रैकेट में सेम हो गया तो हम इसको एक बार ऐसे कर लेते हैं, ये हो जाएगा क्या, sine sine theta minus cos theta, और ऊपर क्या हो जाएगा, sine square theta minus cos square theta. ठीक है, अब यहां पर हमने जो करने वाले हैं, यहां पर A square minus B square का फॉर्मूला लगाओ, तो एक बार हो जाएगा sine theta plus cos theta, और एक ब्रैकेट में आ जाएगा sine theta minus cos theta आ जाएगा। तो चलिए इधर वाला हमने मिटा देते हैं, इधर वाला आपका नोट हो गया होगा, तो हम इसको हटा देते हैं और फिर सॉल्व करते हैं। तो वहां पर जो फॉर्मूला लगाएंगे अब आ जाएगा sine theta plus cos theta, A square minus B square का फॉर्मूला लगा दिया, यहां पर क्या आ जाएगा sine theta minus cos theta हो जाएगा, और नीचे क्या डिवाइड हो जाएगा, नीचे जो डिवाइड हो जाएगा वो sine theta minus cos theta, इससे डिवाइड हो जाएगा। तो ये तो कैंसिल हो गया आपका। अब बचा क्या, बचा जो आपका sine theta plus cos theta, sine theta plus cos theta, मतलब सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो चलिए फटाफट नोट करिए, ऐसे क्वेश्चन छोटे होते हैं बट आपका करने में बहुत ज्यादा स्टेप चला गया, लेकिन आप जब प्रैक्टिस कर लोगे तो कई सारे स्टेप आप एक साथ कर पाओगे। मैंने हर एक स्टेप समझाने के चक्कर में इतना लेंदी गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं है, अब इतना क्वेश्चन जितना क्वेश्चन हमने सॉल्व करें, I hope her type का क्वेश्चन हमने इसमें कवर करे हैं। अगर आप सारे क्वेश्चन वन बाय वन सीख लेते हो तो आपके ट्रिग्नोमेट्री से रेयर ही क्वेश्चन है जो आपको जाएगा, और एक से दो मार्क्स जो भी जितने मार्क्स आता है वो सारे मार्क्स दे के जाएंगे। चलिए आज के लिए हम इतना ही करते हैं। Thank you. Next class में नेक्स्ट लेक्चर के साथ मिलते हैं।